कड़ी पकोड़ी चावल तो वही आज मैं बनाने जा रहे हूँ एक पंजाबी डिश है और मेरा तो बहुत फेवरेट है मतलब मेरे घर में ही सब खाते हैं मेरे इन-लाउस के घर पे नहीं और दिया है टू टेबल स्कून के करीब मास्टर डॉल उस पे मैंने दिया है एक हाफ ड्राइ लिप्स ड्राइ रचिली थोड़ा धनिया पाउडर जीरा पाउडर मेथी पांच फोडोन और तेज पत्ता और होल गरम मसाले लाइची लॉंग और दार्चिनी देखे बहुत अच्छा से मैंने भून लिया है इसके बाद मैं इसमें डालूंगी ओनिया इसके पहल जींजर और गार्लिक क्रश कर लिया है ग्रीन चीली रखे है चौप करके टोमैटोस रखे है चौप करके और मैंने प्याज के पकोड़े बना लिया है जैसे आप सिंपल बनाते हो प्याज और ग्रीन चीली थोड़ा हल्दी और सॉल्ट के साथ बेसन के प्याज के पकोड़ और इदर मैंने क्या किया है दही को पहले बहुत अच्छी तरह से फ्याट लिया है उसके बाद इसमें बेशन डाला है इसमें मैंने 2 टेबल स्पून के करी बेशन डाला है धनिया पा운डर जीरा पाउडर और हल्दी टर्मरिक और सॉल्ट है अच्छे से मैंने इसको दिला लिया है है तो प्यांच के फ्राई होने के बाद मैंने इसमें थोरा आदू डाल दिया था बुटैटस आब सक्टिस थे औरbean़ HAS मैंने पतला पतला गरकर इसकी डाला है क्योंकि इससे टेस्ट और भी निखर कर आता है तो पोटैटोस भी फ्राई हो गए थे इसके बाद मैंने ग्रीन चीली जिंजर जो क्रश किया हो हो गार्लिक जिंजर और चौप किया हो टोमैटोस सब डाल के अच्छे से इनको भून दिया है अब मैं इसमें वो जो मैंने दही रेडी किया था तो वो दही ड अच्छे से पकने देते हैं दो तिन मिनिट ऐसे चलाते रहना है बॉयल आ जाए उसके बाद पकोड़े डाल देने हैं मेरे कड़ी पकोड़े की फाइनल लूक मैंने इसके उपर कसवरी मेथी डालकर इसे रख दिया है और बहुत अच्छे से मतलब यम्मी सा लग रहा है औ और आप चाहो तो इसमें धनिया पता या मिन्ट पुदीना पता डाल को भी सर्व कर सकते हो गरम गरम चावल के साथ या रोटी के साथ जो भी आपकी मर्जी हो यह दोनों के साथ बहुत अच्छा लगता है तो यह इसका फाइनल लुक है अब मैं इसको ढग कर रख दूंग बाद में भी बहुत अच्छी लगती है पर आप ऐसे भी बना के खा सकते हो रोटी के साथ तोड़ तोड़ कर या फिर चावल के साथ और बस इतना ही आज के लिए आप बताना आप बना के बताना कैसा लग रहा है आप कमेंट जरूर करना लाइक शेयर करना मत भूलना और म के लिवत काई